बाहर होने के कगार पर है ये चार टीमें नम्मर एक जानकर हैरानी होगी नमस्कार दोस्तों आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों IPL 2019 एक रोमांचक मोड आ गया है जहां पर हर टीम जीतना चाहते हैं और जीत के साथ अपनी जगा प्ले आप में बनाना चाहती है लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं IPL में अब तक चार ऐसी टीम है जो प्ले आफ से बाहर होने के कगार पर है तो चलिए जानते हैं राजस्थान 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 मातर दो मैचों में जीत मिली हैं बाकी के 6 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है और राजस्थान रॉयल्स इस बार IPL से पाहर होने के कगार पर खड़ी है अगर राजस्थान रॉयल्स को प्ले आफ में पहुँचना है बाकी की बच्चे सभी मैच जीतने होंगे संद्राइ हैदराबाद एक बहुती मजबूर टीमों में से एक है और ये पिछले साल IPL में उप भी जेता रही थी और ये एक बार IPL का खेताब भी जीत चुकी है लेकिन इस बार IPL में संराजिस हैदराबाद ने कुछ खास प्रतशन नहीं किया है और हैदराबाद ने इस साल IPL में अब तक आठ मुकाबले खेले है जिसमें से चार मुकाबले में जीते हैं जबकि चार मुकाबले हार का सामना करना पड़ा है और हैदराबाद की तरफ से जॉनी ब्रेश्टो और डेविड वानर लगातार रन बना रहे हैं कॉलकता नाइटरेडस कॉलकता नाइटरेडस एक बहुती मजबूर टीमों में से एक है और इस साल शुरू के मैचों में बहुती शांदार प्रदर्शन किया लेकिन बाद में लगातार मुकाबले हार रही है और कॉलकता नाइटरेडस की तरफ से आंजरे असल खूब रन बना रहे हैं लेकिन वहीं दूसरे बल्लेवाजों के साथ नहीं मिल रहा है कॉलकता नाइटरेडस अब तक इस साल आईपेल में आठ मकाबले खेले हैं जिसमें से चार मैचों में जी तो चार में हार का सामना करना पड़ा है कॉलकता नाइटरेडस दो बार आईपेल की विजेता टीम है दोस्तों आपके हिसाब से आईपल 2019 में कौन सी वो चार्ट टीमें होंगी जो प्लेयाउफ में कौलिफाई कर पाएंगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद